सोलन में स्कूल खुलने चाहिए ये नहीं इसको लेकर अभी कोई भी घोश नाने ही हुई है सोलन के जिला शिक्षा अधिकारी भी इस मसले पर अपनी चुपी नहीं दोड़ रहे हैं स्कूल इस पर खुलेंगे या नहीं इस पारे में कोई भी जानकारी नहीं मिल रही है स्कूल के अध्यापक हो या परिजन सभी बेहत परिशान है बिद्यार्थियों का वविश्य दाओं पर लगा हुआ है बच्चों को ओनलाइन शिक्षा स्कूलों दोरा दी जा रही है लेकिन उनकी परिक्षाएं कैसे होंगी या नहीं होंगी इस पारे में कोई भी जानकारी नहीं है दहीं परिजनों का कहना है कि अभी स्कूल खुलने नहीं चाहिए परिजनों ने कहा कि अभी परदेश सरकार को चाहिए कि वे स्कूल ना खोले क्योंकि अगर बे स्कूल खोलते हैं तो संक्रमन का खतरा बढ़ जाएगा उन्होंने कहा कि बच्चे किसी भी हालत में शोशल डिस्टेंसिंग भी नहीं रख पाएंगे विद्याती जल्थ संक्रमित हो सकते हैं उन्होंने कहा कि अब धीरे धीरे कम्यूनिटी स्प्रेड हो रहा है जिसकी बज़ा से बेहत चिंतित हैं उन्होंने कहा कि जहां इतने महीने उन्होंने इंतजार किया वे कुछ मा और भी इंतजार कर सकते हैं उन्होंने बच्चों के परिजनों को भी यही सला दी है कि वे अपने बच्चों को अपने पास ही रखे तभी वे सुरक्षित रह सकते हैं उन्होंने कहा कि अगर करोना की कोई बैक्सीन आती है तो ही बै अपने बच्चों को स्कूल भेजने का मन बना सकते हैं लेकिन बिना बैक्सीन के बै अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते जी बच्चों को सुरक्षित अभी भेजना तो बिलकुल मुश्किल है क्यूंकि जो ये करोना वाइरस चल रहा है इसमें कॉमिनिटी ट्रांस्पूशन का ज्यादा डर रहेगा स्कूल में क्यूंकि बच्चे शोशल डिस्टेंस का ध्यान रख पाएंगे और बच्चों की गैदरिंग भी ज्यादा रहेगी तो इस करके मेरा मानना तो यह है कि अभी स्कूल ना खिले तुजादा बढ़ी है अगर स्कूल झरैंगे तो फिर क्या स्व tąक्षित समझते हैं बच्चों के स्कूल भेजना ने अब हम बच्चों को स्रक्षित ने समझेंगे कि अभी महाबारी तो किलियर नहीं हुई अभी महाबारी का दोर चला हुआ है बहुत जरूरी है और दूर बच्चों को मेरी तो यहीं रहा है कि अभी बच्चों को ना भेजें और बीब साल के चार पांस महिने तो रह गए तो भी जहां इतना टैम लोगों ने विसराम किया है तो भी थोड़ा टैम और इंतिजार कर लें तेके बच्चे हमारे सुरक्सित रहें मैं इसको ले की यही कहना चाहुँगा जी जब तक करोना की रफ़तार थंती नहीं आजाती है तो जादा अच्छा रहेगा क्योंकि इस तरह से आज का महौल है जबसे लॉक डाउन कुला है हम देख रहे हैं कि आए दिन जो हैं मामले बढ़ते जा रहे हैं तो अभी इन सब चीजों को लेके मेरा यही कहना है कि अभी अगर स्कूल खुलते भी हैं तो हम अपने बच्चों को स्कूल अभी नहीं भेजें तो बहुत अच्छा रहेगा जी जैसे जिस तरह से पिछले आठ महीने जो हैं वो जो है निकले हैं आगे भी फिर इसी तरह से जो है बच्चे ऑन लाइन ही घर से जो है वो पढ़ाई किया करेंगे जब तक करोना की रफ़तार जो है वो थम नहीं जातीए अगर कोई वैक्सीन इसकी आजाती है तो तभी हम अपने बच्चों को जो है वो स्कूल बेजने का विचार कर सकते हैं अधरवाईज ऐसे महाल में तो बेजना बड़ा मुश्किल है जी